तो बेसिकली Gadar 2 हो चुकी है थिएटर में रिलीज। मैंने देखा सुबह सुबह साढ़े पांच का शो और भाई साहब Gadar का क्रेज इतना है कि सुबह साढ़े पांच के शो के लिए भी लोगों की अच्छी खासी भीड़ थी। पर क्या Gadar 1 के सक्सेस को Gadar 2 आगे लेकर जाएगी? आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। ट्रेलर से जो भी अंदाजा हम लोगों ने लगाए थे कि बेटा पाकिस्तान में है और बाप जाएगा और वहां जाकर Gadar मचा कर आएगा, तो हाँ कुछ कुछ ऐसा है पर पूरी तरह नहीं। Movie देखोगे तो समझ में आ जाएगा। Movie ऑलमोस्ट तीन घंटे की है एंड पर्टिकुलरली अगर मैं सिर्फ फर्स्ट हाफ की बात करूं तो जहां जहां सनी पाजी है बस वही सीन या उन्हीं के डायलॉग्स ऐसे हैं जो स्क्रीन पर अच्छे लगते हैं। एक्चुअली ऐसा बार बार फील होता है कि ये Movie बनाई ही इसलिए गई है कि सनी पाजी का जो तारा सिंह का कैरेक्टर था वो नॉस्टैल्जिया रूप में आपके सामने फिर से रखा जा सके एंड आप लोग भी Movie को तभी एंजॉय करोगे जब जब तारा सिंह या तो कोई डायलॉग बोलेगा या एक्शन करेगा। एंड माइंड it, डेढ़ घंटे के फर्स्ट हाफ में सनी पाजी 30-35 मिनट के लिए ही है, बाकी 40-50 मिनट में बहुत कुछ हो रहा है। तारा सिंह के बेटे को ज्यादा स्क्रीन टाइम मिला है बट उनकी एक्टिंग और उनकी डायलॉग डिलीवरी पता नहीं क्यों कन्विंसिंग नहीं लगती है। I mean I am talking about first half only के जीते का रोल जिन्होंने किया है उत्कर्ष शर्मा, उनकी एक्टिंग फर्स्ट हाफ में ऐसी लगेगी मानो वो मजाक मजाक में एक्टिंग कर रहे हो, बट सडनली सेकेंड हाफ में जब वो थोड़ा सीरियस मोड पे चले जाते हैं तब लगता है कि हाँ बंदा एक्टिंग कर सकता है। इसमें विलन बने हुए हैं मिस्टर मनीष वाधवा, उनका कैरेक्टर काफी कन्विंसिंग है बट सम टाइम थोड़ा ओवर पावर्ड ओवर ड्रामेटिक लगने लगता है। बट एनी how बात जब मास मसाला एंटरटेनर फिल्म की हो तो ऐसे ओवर पावर्ड एग्जैजरेटेड कैरेक्टर्स का होना कोई नई बात नहीं होती। इवन एक्शन सीक्वेंसेस भी ऐसे डाले जाते हैं जो फिजिकली एंड प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं होते। लाइक हैंडपंप उखाड़ देना, वो फिजिकली पॉसिबल नहीं है, प्रैक्टिकली भी पॉसिबल नहीं है, लेकिन होता जरूर है, हुआ था, लोगों ने एंजॉय किया था क्योंकि मास मूवीज है तो ये सब चलता भी है। बाकी Movie की स्टार्टिंग में आपको Gadar 1 का रिकैप दिया जाता है एंड पूरे फिल्म के बीच बीच में भी Gadar 1 के ग्लिम्स भी डाले जाते हैं जिससे आप थ्रू आउट नोस्टाल्जिया में रहो और Movie के साथ कनेक्टेड भी। बात अगर Music की करें तो Gadar 1 का Music जैसे था वैसा इसका भी है। एक्चुअली दो तीन गाने तो पुराने ही हैं जिसे फ्रेश तरीके से प्रेजेंट किया गया है। फिल्म के लास्ट में धर्म और इंसानियत वाला मैसेज देने की भी कोशिश की जाती है जिससे लोगों में इस फिल्म के टॉपिक को लेकर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग ना रहे। ओवरऑल ये एक फैमिली फ्रेंडली Movie मैं बोल सकता हूं, हालांकि इसे भी यूए सर्टिफिकेट मिला है। पेरेंटल गाइडेंस में ये Movie देखी जा सकती है, पूरे परिवार के साथ बैठकर देखोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मेरी तरफ से Gadar 2 को पांच में से तीन स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।